नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ शिखाधूरिया माराश में कोरुना वारिस की बढ़ती मामलों की बीच पूरे जिले में एहतियाती कदम उठाए गए है पूरे के सभी स्कूल और कॉलेजों को 28 स्वरवरी तक के लिए बंद कर दिया गया है इस वरान कोचिंग क्लासे भी बंद रहेंगी होटल्स, रेस्टूरेंट्स और बार रात 11 बजी तक ही खुल सकेंगे आपको बता दे महाराश्ट के उपमुक्य मंतरी अजीत पवार ने पूरे में कोरोना की सिती का आकलन करने के लिए वरिष्ट अधिकारियों के साथ बैठा की इस बैठा की बाद ही जिले में एहतियाती कदम उठाए गए है पूरे में वैसे तो नाइट कर्फ्यू नहीं लगाया गया है लेकिन लिमिटेट कर्फ्यू के ऐलान किया गया है इसके तहट रात 11 बजे से सुबा 6 बजे तक लोगों की बेवज़े की आवाजाही पर रोक रहेगी बेवज़े गूमने वालों पर कारवाई की जाएगी इस जोरान लोग सिर्फ जरूरी काम के लिए बाहर आ सकेंगे जरूरी गती वीडियो में शामिल लोगों जैसे समाचार पत्र बाटने वाले और सबजी विक्रेता इस प्रतीबंद से बाहर रखे गए हैं इसके अलावा पूरे में शादी समारो, सम्मेल या फिस सावजनिक कारिक्रमों में 200 से ज्यादा लोगों के शामिल होने की अनुमती नहीं होगी सभी तरह के कारिक्रम के लिए पुलिस की लिखित अनुमती अनिवार रहे हैं वहीं पूरे में कौरोना टेस्टिंग को बढ़ा दिया गया है कौरोना के बढ़ते खत्रे को देखते हुए कौरोना की संख्मितों की संख्या के मामने में पूरे का नंबर महाराष्ट में बारवा है लेकिन प्रशासन पूरी हरकत में आ गया है जिले के होट स्पोर्ट का पता लगा कर कॉंटेक्ट प्रेसिंग को बढ़ाने की शरुआत कर दी गई है फ्रन्टाइन वर्कर्स की वेक्सिनेशन की रफ्तार बढ़ा दी गई है इनके लवा आईपति सौरब राफ के मताबिक कॉरोना कीमो को लेकर लोगों को ज्यादा से ज्यादा जाग़ करने की कोशिश की जा रही है आपको बता दे कि पूरे में शनीवार को एक दिन में कॉरोना संक्मन के 849 नए मामले सामने आए है इसके साथ ही पूरे में कुल केस बढ़कर 397,431 हो गए है पूरे में 6 लोगों की मौत के साथ कुल मृतकों का आकड़ा 9,177 पर पहुँच गया है इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए One India Hindi के साथ